नमस्कार, आप देख रहे हैं dtv Bharat. मैं हूं अभिषेक मिश्रा। यूं तो देश भर के तीन लोकसभा सीटों पर और देश के 30 विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होने हैं और इस उपचुनाव की तारीखों का ऐलान हो गया है, लेकिन पूरे देश की निगाहें जिस जिन दो सीटों पर टिकी हुई है वो है बिहार की दो विधानसभा सीट, और इन दो विधानसभा सीटों पर पूरे देश की निगाहें टिकी हुई है। मुंगेर की तारापुर विधानसभा सीट और दरभंगा की कुशेश्वर स्थान सीट। मुंगेर की तारापुर विधानसभा सीट बिहार के पूर्व शिक्षा मंत्री मेवालाल चौधरी के निधन से खाली हुई है और दरभंगा के कुशेश्वर स्थान की सीट जेडीयू विधायक शशिभूषण हजारी के निधन से खाली हुई है। इन दोनों सीटों पर उपचुनाव होने हैं और अब उपचुनाव की तारीखों का ऐलान कर दिया गया है चुनाव की, चुनाव आयोग की तरफ से। एक अक्टूबर को चुनाव का नोटिफिकेशन जारी होगा, नामांकन की प्रक्रिया शुरू होगी और 8 अक्टूबर वो अंतिम तारीख होगी जब उम्मीदवार अपना नामांकन, जब तक उम्मीदवार अपना नामांकन कर सकते हैं। 11 अक्टूबर को स्क्रूटनी होगी, 30 नवंबर को, 30 अक्टूबर को माफ कीजिएगा, वोट डाले जाएंगे और 2 नवंबर को इस चुनाव का परिणाम सामने आएगा, इस उपचुनाव का परिणाम सामने आएगा। क्या असर पड़ना है बिहार की राजनीति पर, क्या असर होना है और क्यों देश भर की निगाहें टिकी हुई हैं इस उपचुनाव पर? बिहार की इन दो सीटों पर होने वाले उपचुनाव को लेकर देश भर की निगाहें क्यों टिकी हुई है? बिहार की राजनीति में इस उपचुनाव से क्या बदलने वाला है, हम आपको बताते हैं क्या बदलने वाला है। यह सत्ता का सेमीफाइनल है। बिहार का जो राजनीतिक घटनाक्रम है मौजूदा वक्त में और अलग-अलग मुद्दों की वजह से, अलग-अलग राजनीतिक मसलों की वजह से, उसमें यह उपचुनाव बहुत महत्वपूर्ण है। जेडीयू के लिए यह साख का सवाल है कि इन दोनों सीटों पर, ये दोनों सीटें जेडीयू की है। जेडीयू के विधायक थे मेवालाल चौधरी, जो अब इस दुनिया में नहीं है, कोरोना की वजह से उनका निधन हुआ मुंगेर की तारापुर सीट से। जेडीयू के ही विधायक थे शशिभूषण हजारी, दरभंगा के कुशेश्वर स्थान सीट से। तो दोनों सीटें जेडीयू की है और जेडीयू के लिए चुनौती है कि वो इन दोनों सीटों को अपने खाते में वापस ले आए। लेकिन मुश्किल क्या है? मुश्किल यह है कि बीजेपी के साथ रिश्ते अच्छे नहीं हैं। बीजेपी का साथ मिलेगा इस उपचुनाव में, यह भी कहना बड़ा मुश्किल है। कहीं बीजेपी चिराग पासवान के साथ मिलकर फिर कोई बड़ा खेल न कर दे। चिराग पासवान पहले ही उपचुनाव लड़ने का ऐलान कर चुके हैं। तेजस्वी यादव लगातार कह रहे हैं कि उनकी पार्टी उपचुनाव लड़ेगी और जाहिर है विपक्षी पार्टी है, लड़ेगी भी।
दिलचस्प मामला यह है कि जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह इसी मुंगेर से सांसद हैं, तो मुंगेर की सीट बचाना उनके लिए तो और महत्वपूर्ण है, जेडीयू के लिए और महत्वपूर्ण है। अगर जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष अपने क्षेत्र की सीट ही नहीं बचा पाएंगे तो जाहिर है कई तरह के सवाल खड़े होंगे। और बहुत वक्त नहीं हुआ है ललन सिंह को राष्ट्रीय अध्यक्ष बने हुए। तो तमाम तरह की दिक्कतें इस उपचुनाव की वजह से जेडीयू के सामने हैं, तमाम तरह की चुनौतियां इस उपचुनाव की वजह से जेडीयू के सामने हैं और ये उपचुनाव बिहार की सियासत में बहुत कुछ तय करेगा। इसीलिए देश की, देश भर की निगाहें इस पर टिकी हुई है। और अब जब तारीखों का ऐलान हो गया है तो इस उपचुनाव को लेकर जो भी खबरें होंगी, इस उपचुनाव से जुड़ी हुई अलग-अलग एंगल से जो भी तस्वीरें होंगी, जो भी खबरें होंगी, वो हम आपको बताते रहेंगे। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। बहुत-बहुत धन्यवाद।